हेलो, मैं हूँ रश्मि और आज मैं आपको हावड़ा न्यू दिल्ली दुरंतो की एक झलक दिखाती हूँ। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो ये है नई दिल्ली का रेलवे स्टेशन, एकदम साफ सुथरा, एकदम मक्खन की तरह। और ये जो आप साइड में देख रहे हैं ना, ये हावड़ा न्यू दिल्ली दुरंतो खड़ी है और ये नई दिल्ली से बारह चालीस पे खुलती है। बिहार और झारखंड वालों के लिए ये यहाँ से खुलती है और बाकी सब के लिए यहाँ से चलती है। तो आपको बताते हैं इस ट्रेन का टिकट का कीमत। तो ये आ रहा है आपकी स्क्रीन पे टिकट का प्राइस इस ट्रेन का। बट जो प्राइस आपको दिख रहा है उस पे आपको जल्दी मिलेगा नहीं, क्योंकि इस ट्रेन में डायनामिक प्राइसिंग लगा हुआ है, जिसका मतलब है जैसे जैसे टिकट बिकेगा वैसे वैसे प्राइस भी बढ़ेगा। तो बात करते हैं इस ट्रेन का। दुरंतो, दुरंतो का मतलब होता है सबसे फास्ट, सबसे तेज। जब ये ट्रेन स्टार्ट हुआ था तो ये ट्रेन सबसे फास्ट ट्रेन था। अभी भी कुछ दुरंतो सबसे फास्ट है। मैं तो ये मैं फ़र्स्ट एसी में टिकट बुक कराई थी, ये मैं अकेले ही ट्रैवल कर रही थी। मैंने गलती से कूप ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया था, बट थैंक गॉड रेलवे वाले ने मुझे कूप अलॉट नहीं किया, वरना मुझे किसी और पैसेंजर के साथ कूप में अकेले ट्रैवल करना पड़ता। उन्होंने मुझे चार बर्थ वाला कैबिन अलॉट किया, बट थैंक गॉड यहाँ पे फिर से मैं लकी हुई कि मुझे यहाँ पे कोई पैसेंजर नहीं मिला। अरे चार बर्थ वाले कमरे में मैं अकेले राज की। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो देख लो, किसी स्टेशन में मिलूंगी तो पहचानूंगी भी नहीं, और लाइक नहीं किया तो मैं बात भी नहीं करूंगी। अगर आपको दो बर्थ वाला कैबिन और चार बर्थ वाला कूप के बारे में ज़्यादा डिटेल से जानना है तो लास्ट में एक थंबनेल आ रहा है, उसमें क्लिक कर दीजिए तो आपको डिटेल में पता चल जाएगा। और मैंने बातों बातों में आपको पूरा कैबिन दिखा दिया ये Duronto Express का। तो ये देखिए, ये है दुरंतो कैबिन का व्यू। यहाँ पे आ, सारी फैसिलिटी है, स्टेप्स भी है। तो ये मैं आपको किसी और का कूप का व्यू दिखा देती हूँ। ये खाली है, कोई नहीं है, तो मैं सोची चलो आपको दिखा देती हूँ कूप कैसा होता है दुरंतो का। तो ये है, और मैं अपना सामान अपने कैबिन में छोड़ के आई हूँ। मुझे डर लग रहा है कहीं मेरा सामान लेके कोई निकल ना जाए।
तो ये देखो कूप का व्यू। और एक झलक में चलिए आपको इसका वॉशरूम का भी व्यू दिखा देती हूँ। तो ये है वॉशरूम। तो थोड़ा सा खिड़की से बाहर भी दिखा देते हैं कैसा लग रहा है बाहर। ये नई दिल्ली का रेलवे स्टेशन है। ये मैं कॉरिडोर का व्यू दिखा रही हूँ। इसमें पेंटिंग लगा हुआ है और पेंटिंग के जस्ट ऊपर लाइट लगा हुआ है। और ये देखो लाइट रंग बदल रहा है, बिल्कुल हमारे देश के नेता की तरह। और ये देखो एक आदमी पानी से खेल मकड़ी कर रहा है, मैं सोचे आपको भी दिखा दूं। और ये ट्रेन खुल गई। मैंने हावड़ा तक बुक कराया, लेकिन मैं तो रास्ते में ही जसीडीह में ही उतर जाऊंगी। अगर आपने अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.